हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज से मैं आप सभी के लिए रोज़ रात नौ बजे एक जीके का सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं, जिसमें मैं आप सभी को सारे सब्जेक्ट्स, जितने भी जीके में जितने भी सब्जेक्ट है, सारे सब्जेक्ट को चैप्टर वाइज कवर कराने वाला हूं। तो फ्रेंड्स आज का हमारा सब्जेक्ट है भारत का इतिहास यानी कि हिस्ट्री। हिस्ट्री में सबसे पहले हम सभी Ancient History प्राचीन भारत को कवर करेंगे, जिसका ये फर्स्ट नंबर चैप्टर है जो कि है सिंधु या फिर हड़प्पा सभ्यता। तो चलिए फ्रेंड्स बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं, बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है। हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल क्या है? मतलब हड़प्पा सभ्यता कब से कब तक मानी जाती है? तो 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व मानी जाती है इसका मेन काल। और ये कार्बन डेटिंग के हिसाब से यहाँ पे आपको बताया गया। अलग अलग बुक में आपको अलग अलग दिया हुआ रहेगा। यहाँ पे किसी किसी में फिफ्टीन हंड्रेड रहता है, किसी में टू थाउजेंड रहता है, इस तरह ईसा पूर्व। बट आपको ओवरऑल ये आपको याद रखना है, इसी डाटा पर आपको एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? घोड़े के अवशेष मिले फ्रेंड्स सुरकोटदा में। क्लियर, सुरकोटदा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? कालीबंगन फ्रेंड्स स्थित है राजस्थान में, भारत के राजस्थान में स्थित है। और यहाँ पे ये भी क्वेश्चन पूछता है, जो सिंधु है और जो हड़प्पा स्थल है वो कहाँ पे है? तो पाकिस्तान में स्थित है। क्लियर। नेक्स्ट दिया हुआ, किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? मतलब किसका ये उपयोग किया था, किस काल में मुद्राओं का निर्माण किया गया था वहाँ पे? सिलखड़ी से। क्लियर। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? तो फ्रेंड्स ये हड़प्पा सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी, ठीक है ना। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? मुख्य व्यवसाय था फ्रेंड्स व्यापार। क्लियर, ठीक है ना, आपको याद रखना सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय था व्यापार। हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे, कैसे निवासी थे फ्रेंड्स? शहरी निवासी थे, शहरी लोग थे। वहाँ पे काफ़ी चौड़ी चौड़ी सड़कें थी और नालियों का निर्माण हो चुका था वहाँ पे, काफ़ी उत्कृष्ट वहाँ पे सभ्यता थी। क्लियर। अब देखिए सिंधु घाटी के सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए थे? वो काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी, मतलब काफ़ी अच्छे से, जैसे कि अभी हम सभी रह रहे हैं वहाँ पे आ, भी सारी सुविधाएं लगभग उपलब्ध थी। तो वहाँ पर भी जैसे कि अभी हम सभी घर बनाते हैं ईंट का, तो पहले भी सिंधु घाटी सभ्यता में भी घर ईंट के बनाए जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो कपास का उत्पादन सर्वाधिक वहाँ होता था। नेक्स्ट दिया हुआ है, हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोज खोजकर्ता कौन था? तो हड़प्पा सभ्यता का खोजकर्ता थे दयाराम साहनी ने, जो कि 1921 ईस्वी में इसकी खोज करी थी। नेक्स्ट दिया हुआ है, सिंधु सभ्यता का पतन नगर मतलब कि बंदरगाह कौन सा था? मुख्य बंदरगाह कौन सा था? लोथल था। और एक और क्वेश्चन पूछता है फ्रेंड्स, लोथल कौन से राज्य में स्थित है? तो गुजरात राज्य में स्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर।
नेक्स्ट है, पैमानों की खोज ने यह यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई थी? तो लोथल में ही हुई थी, जो कि एक प्रमुख बंदरगाह मानी जाती है हड़प्पा सभ्यता की। क्लियर। मोहनजोदड़ो को किस एक अन्य नाम से जाना जाता है? तो मोहनजोदड़ो को नाम से जाना जाता है मृतकों का टीला के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नहीं बहुत बार रिपीटेड है, मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला कहा जाता है। और एक और क्वेश्चन फ्रेंड्स यहाँ पे बनता है, मोहनजोदड़ो आखिर स्थित कहाँ पे? तो मोहनजोदड़ो आपको स्थित है पाकिस्तान में। क्लियर। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम क्या? अन्य नाम भी पूछा जाता है, जो कि है सिंधु घाटी सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ, जिसे ग्रीक या यूनान के लोगों ने किस नाम से पुकारा? तो किस नाम से पुकारा? सिंडन नाम से पुकारा। क्लियर। सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है अपने नगर नियोजन के लिए। काफ़ी यहाँ पे अच्छी और उत्कृष्ट सुविधा वहाँ पे उपलब्ध थी। मैंने पहले ही बताया, चौड़ी चौड़ी सड़कें थी, नालियाँ वगैरह सब थी, सड़कें थी। नेक्स्ट है, भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन था? तो हड़प्पा था। क्लियर। भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं कहाँ पे? तो हड़प्पा संस्कृति में ही मिलते हैं इसके भी साक्ष्य। नेक्स्ट है, हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है कहाँ से, कौन सी जगह से? तो धौलावीरा में इसका पता चला था, चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मैंने अभी बताया, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? तो 1921 में हुई थी। नेक्स्ट है, हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? तो फ्रेंड्स लाल रंग का उपयोग हुआ था वहाँ पे उन उस समय बर्तनों पर। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में किस स्थल से घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? तो मोहनजोदड़ो जो स्थल है वहाँ से इसका अवशेष मिला, मिला है, कुओं में, घरों में कुओं के अवशेष। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वे है कौन? दयाराम साहनी और राखल दास बनर्जी, दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वो कहाँ पे अभी? सौराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट है, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे। तो पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी कौन, कौन थे? Sir John Marshall. Next question, किसी, किस पशु की आकृति को जो मुहर पर मिली है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यताओं के मध्य व्यापारिक संबंध थे। जो बैल का साक्ष्य मिला है उसके फलस्वरूप मिलता है हम सभी को कि सिंधु घाटी सभ्यता और जो मेसोपोटामिया की सभ्यता है वो क्या थे? व्यापारिक संबंध में थे। ठीक है। नेक्स्ट, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी? तो उचित समतावादी था वहाँ का लोगों सामाजिक पद्धति। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो कालीबंगन से मिला है।
सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? तो वो भी फ्रेंड्स मिला है कालीबंगा से। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? मोहनजोदड़ो सिंध राज्य में स्थित है, जो कि है पाकिस्तान में। सिंधु सभ्यता में वृहत स्नानागार पाया जाता है तो मोहनजोदड़ो में। अभी मैंने बताया मोहनजोदड़ो को क्या बोला जाता है, तो मृतकों का टीला बोला जाता है मोहनजोदड़ो को। नेक्स्ट है, हड़प्पाकालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तो लोहा की प्राप्ति नहीं हुई है। और एक और चीज़ है जिसकी प्राप्ति नहीं हुई है वो क्या है? तलवार की प्राप्ति नहीं हुई, ये भी आपको कभी-कभी ऑप्शन में देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट है, किस पशु के अवशेष सिंधु सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं? तो वह गाय की अवशेष अभी तक प्राप्त नहीं हुए हैं। दिया हुआ है, स्वातंत्र्योत्तर भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस प्रांत में हुई है? तो गुजरात में। गुजरात में इसलिए हुआ है कि गुजरात एक प्रमुख, गुजरात का जो लोथल स्थान है वो प्रमुख बंदरगाह रहा है, इसलिए जो महत्वपूर्ण स्थल थे वो गुजरात में ही आपको ज़्यादा देखने को मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स, किस हड़प्पाकालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? तो वो हुई है मोहनजोदड़ो से। बहुत ज़्यादा एम बी बी आई ये क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि जो नृत्य करने वाली जो स्त्री है, नर्तकी है, उसका मूर्ति कहाँ से मिला है? तो मोहनजोदड़ो से मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस हड़प्पाकालीन स्थल से युगल समाधान का साक्ष्य मिला है? तो वो मिला है फ्रेंड्स लोथल से। लोथल स्थित है गुजरात में। मानव समाज विलक्षण है क्योंकि वह मुख्यतः आश्रित होता है किस चीज़ पर? संस्कृति पर आश्रित होता है। और देखिए यहाँ पे दिया है सिंधु सभ्यता संबंधित है किस युग से? तो आदि ऐतिहासिक युग से। देखिए यहाँ पे यूपीएससी प्री में और बीपीएससी प्री में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता गैर आर्य थी क्योंकि वह थी कैसी सभ्यता? नगरीय सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व की पूर्व की रखे जाने का महत्वपूर्ण कारक क्या है? तो मृद मृद भांड है। क्लियर। सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी संस्कृति वैदिक सभ्यता से भिन्न थी क्योंकि इसके पास क्या थी? विकसित शहरी जीवन की सुविधाएं थी, काफ़ी विकसित मानी जाती है। नेक्स्ट दिया हुआ है फ्रेंड्स, हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का मुख्य स्रोत कहाँ से मिलता है? तो पुरातात्विक जो खुदाई हुई वहाँ से हमें प्राप्त होती है। सिंधु घाटी के निवासियों की सभ्यता को जानने का मूल स्रोत वहाँ पाए गए क्या क्या पाए गए थे? जो बर्तन है, जेवर है, हथियार है और औजार है, वहाँ से हमको मिलते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं कहाँ, किसमें? तो हड़प्पा संस्कृति में मिलते हैं। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ है? तो लाल रंग के, वहाँ पे जो मिट्टी के जो बर्तन है वहाँ पे लाल रंग के थे। मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? तो पूर्व आर्य से। क्लियर।
नेक्स्ट है विशाल स्नानागार किस पुरातत्व स्थल से पाया था, पाया गया था? पहले ही मैंने बताया मोहनजोदड़ो से। नृत्य करती हुई जो महिला थी वो भी मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो को बोला जाता है मृतकों का टीला। देखिए यहाँ पे सारे पूछे हुए क्वेश्चन है आपको पीसीएस वगैरह में, अलग अलग स्टेट्स के। नेक्स्ट है हड़प्पा सभ्यता स्थल लोथल स्थित है किस राज्य में? तो गुजरात में। देखिए मैंने पहले ही बताया उत्तराखंड पीसीएस और यूपी पीसीएस मेंस में यहाँ पे पूछा हुआ है। धौलावीरा किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात में स्थित है। कौन सा हड़प हड़प्पीय नगर तीन भागों में विभक्त था? तो वो था फ्रेंड्स धौलावीरा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम सभी का टाइम आता है इस चैप्टर से जो आपका टॉपिक है सिंधु या फिर हड़प्पा सभ्यता, इससे कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज लेने के लिए। देखिए तो मैं आपको ऑडियो ऑडियो मतलब आपको बताता हूँ, इसका रिटर्न फॉर्म में तो नहीं है आपको। देखिए अठारह सौ सतासी में कराची और लाहौर के जो बीच जो रेल पटरी थी उसको बिछाने के दौरान जो जॉन ब्रांटन थे, जे बी जॉन ब्रांटन और विलियम ब्रंटन, जो कि विलियम ब्रंटन आ, को दो प्राचीन नगरों हड़प्पा और मोहनजोदड़ो का पता लगा। कौन कौन? जॉन ब्रंटन और विलियम ब्रंटन को। और फ्रेंड्स एक और बात आपको दिमाग में रखनी है, हड़प्पा सभ्यता के बारे में सबसे पहली जानकारी किसने दिया था? तो चार्ल्स मैसन ने दिया था। किसने? चार्ल्स मैसन ने दिया था। कब दिया था फ्रेंड्स? तो 1826 ईस्वी में इसकी जानकारी दे दी थी। क्लियर? और फ्रेंड्स इस चैप्टर से आप सभी को एक नदी से रिलेटेड आपको क्वेश्चन बनते हैं। जैसे पूछा जाता है हड़प्पा नदी किस नदी के किनारे, हड़प्पा जो शहर है वो किस नदी के किनारे स्थित है? तो रावी नदी के किनारे है स्थित है। मोहनजोदड़ो स्थित है फ्रेंड्स सिंधु नदी के किनारे। कालीबंगन जो स्थान है वो स्थित है घग्गर नदी के किनारे। क्लियर? और मैं बताता हूँ एक्स्ट्रा फैक्ट्स आप सभी को। रोपर, रोपर किस नदी के किनारे स्थित है? तो है सतलुज नदी के किनारे स्थित है। सारे को आपको पॉइंट को आपको लिखते चलते हैं नोटबुक में। अब पूछा जाता है लोथल, लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? तो वो स्थित है भोगवा नदी के किनारे। क्लियर? और फ्रेंड्स इससे आपको क्वेश्चन ये बनते हैं कि जो आ, सिंधु सभ्यता के लोग हैं वो किसे किसको पूजा करते थे? पूजा वो करते थे किसका? प से पूजा और प से पशुपति, पशुपतिनाथ की पूजा किया करते थे। क्लियर? ये भी आपको पॉइंट आपको दिमाग में रखने हैं, याद रखने हैं। तो फ्रेंड्स आज का क्लास मैं यहीं पे आपको एंड करता हूँ। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।